Drishti IAS के Daily Current News प्रोग्राम में आपका स्वागत है। Daily Current News में चर्चा का विषय है विश्व मरुस्थलीकरण और सूखा रोकथाम दिवस। हर साल 17 जून को विश्व मरुस्थलीकरण और सूखा रोकथाम दिवस मनाया जाता है। इस दिन का उद्देश्य मरुस्थलीकरण से निपटने के लिए अंतर्राष्ट्रीय प्रयासों के बारे में लोगों में जागरूकता को बढ़ावा देना है। इस साल यानी 2022 के इस दिवस की थीम है एक साथ सूखे से ऊपर उठना। इस साल के इस दिवस का वैश्विक आयोजन मैड्रिड, स्पेन में किया जा रहा है। गौरतलब है कि संयुक्त राष्ट्र महासभा ने दिसंबर उन्नीस सौ चौरानवे में अपनाए गए एक संकल्प के जरिए 17 जून को विश्व मरुस्थलीकरण और सूखा रोकथाम दिवस के रूप में घोषित किया था। जान लेते हैं मरुस्थलीकरण के बारे में। यह एक ऐसी पर्यावरणीय चुनौती है जिसमें भूमि का क्षरण होने लगता है और वह मरुस्थल में तब्दील होने लगती है। मरुस्थलीकरण के परिणाम स्वरूप आने वाले 10 सालों में लगभग 50 मिलियन लोग पलायन कर सकते हैं और लगभग 2 बिलियन लोग शुष्क भूमि वाले क्षेत्रों के पारिस्थितिक तंत्र पर निर्भर हैं। इनमें से 90% विकासशील देशों में रहते हैं। बात करें सूखे की तो यह सबसे हानिकारक प्राकृतिक आपदाओं में से एक है। यह बड़े पैमाने पर फसलों की बर्बादी, जंगल में लगने वाली आग आदि जैसे कारकों की वजह से उत्पन्न होती है। भूमि क्षरण और जलवायु परिवर्तन के कारण सूखे की आवृत्ति और गंभीरता में वृद्धि हो रही है। हर साल लगभग 55 मिलियन लोग सूखे से प्रभावित होते हैं। 2050 तक सूखा दुनिया की लगभग तीन चौथाई आबादी को प्रभावित कर सकता है। प्रिय व्यूअर्स, हमारे दृष्टि पीसीएस चैनल पर विभिन्न पीसीएस एग्जाम्स को ध्यान में रखते हुए एक current affair based daily PCS GK शुरू किया गया है। यह प्रोग्राम मंडे टू सैटरडे दोपहर 12 बजे प्रसारित किया जाता है।